Friends, watch full video carefully and अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और उसके साथ वाले बेल आइकन को भी क्लिक जरूर करिए। इससे आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशंस रेगुलरली मिलती रहेगी।
आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि दिए गए मापक से RF कैसे बनाया जाता है। यह मापक जब हम फील्ड सर्वे करते हैं, चाहे प्लेन टेबल सर्वे हो या प्रिज्मेटिक कंपास, इन सभी में हम एक मापक लेते हैं और उस मापक को RF में बदलना अनिवार्य होता है। तो आज हम उसी को बताएंगे कि दिए गए मापक को RF में कैसे बदला जाता है। प्रैक्टिकल के समय अगर आप चार्ट पर RF नहीं बनाते हैं तो उसके लगभग पाँच नंबर काट लिए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि यह RF कैसे निकाला जाएगा। जो हम लोग दूरी लेते हैं उसको RF में कैसे बदलते हैं। यदि एक सेंटीमीटर मानचित्र की दूरी को पाँच किलोमीटर धरातल की दूरी के बराबर है तो इसका RF कितना होगा। तो देखिए, एक सेंटीमीटर की दूरी को बराबर माना गया है पाँच किलोमीटर के। अब एक सेंटीमीटर की जो दूरी है वो मानचित्र की दूरी है और धरातल की दूरी पाँच किलोमीटर दी गई है। अब जैसा कि यहाँ पर एक सेंटीमीटर की दूरी जो कागज की दूरी है, ये हमने बराबर पाँच किलोमीटर की दूरी के बराबर लिया है। अब इसको RF में कैसे बदलते हैं, तो सबसे पहले तो देखिए ये जो कागज की दूरी है, चाहे जितनी भी दी हो, हमें एक तो यहाँ पर लाना ही है, चाहे एक इंच आए या एक सेंटीमीटर आए। अगर इंच का सवाल है तो एक इंच आना चाहिए, अन्यथा सेंटीमीटर के सवाल में भी एक सेंटीमीटर यहाँ पर आना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर एक सेंटीमीटर पहले से ही दिया गया है तो हमें इधर तो कुछ नहीं करना है, बस ये जो पाँच किलोमीटर है इसको भी सेंटीमीटर में बदल देना है। तो चलिए सेंटीमीटर में बदलते हैं, देखते हैं कैसे होगा। एक सेंटीमीटर बराबर होगा, क्योंकि ये पाँच किलोमीटर दिया गया है तो हम जानते हैं कि एक किलोमीटर बराबर एक लाख सेंटीमीटर के होता है। तो यहाँ पर पाँच किलोमीटर दिया गया है तो जाहिर सी बात है कि एक लाख गुणे पाँच हो जाएगा पाँच लाख।
तो ये भी सेंटीमीटर में आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, एक सेंटीमीटर जो बराबर है पाँच लाख सेंटीमीटर के, तो यही हमारा RF हो जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे RF होगा एक अनुपात पाँच लाख। तो हमने बहुत आसानी से ये तो निकाल लिया कि एक सेंटीमीटर यहाँ कागज की दूरी दी गई है और धरातल की दूरी पाँच किलोमीटर के बराबर है और यहाँ पर RF निकालना है तो एक किलोमीटर में एक लाख सेंटीमीटर होते हैं तो पाँच किलोमीटर में हो जाएंगे पाँच लाख सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर सेंटीमीटर दोनों बराबर हो गया और यहाँ पर एक सेंटीमीटर निकल गई है, तो ये हमारा RF यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार है। चलिए एक और सवाल देखते हैं। यदि मापक तीन सेंटीमीटर बराबर नौ हेक्टोमीटर दिया हुआ है तो इसका प्रदर्शक भिन्न क्या होगा? तो यहाँ पर देखिए इस सवाल में तीन सेंटीमीटर ये कागज की दूरी दी गई है और नौ हेक्टोमीटर धरातल की दूरी दी गई है। ये जब हम फील्ड सर्वे करते हैं तो इस प्रकार की दूरियां हम लोग लेते हैं और उन्हीं को RF में बदलना होता है। ये बिल्कुल उसी तरह से होगा जैसा हम बता रहे हैं और ये बनाना भी अनिवार्य होता है। तीन सेंटीमीटर बराबर नौ हेक्टोमीटर दिया गया है, तो सबसे पहले करना क्या है कि ये जो तीन सेंटीमीटर बराबर जो नौ हेक्टोमीटर दिया गया है, इस नौ हेक्टोमीटर को हमें सेंटीमीटर में बदलना है। तो एक हेक्टोमीटर बराबर दस हजार के बराबर, यानी कि दस हजार सेंटीमीटर, एक हेक्टोमीटर में होते हैं दस हजार सेंटीमीटर, तो जाहिर सी बात है नौ हेक्टोमीटर में होंगे नब्बे हजार सेंटीमीटर हो जाएंगे। अब देखिए सेंटीमीटर सेंटीमीटर तो यहाँ पर हो गया, लेकिन हमें यहाँ पर तीन जो सेंटीमीटर दिया हुआ है इसको एक में बदलना है। तो एक सेंटीमीटर बराबर कितना होगा? तो एक सेंटीमीटर बराबर करने के लिए हमें नब्बे हजार में तीन से भाग दे देना है। तो तीन तिहाई नौ हो जाएगा, तीन बार में कट जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा तीस हजार सेंटीमीटर। तो अब देखिए हमने इसको एक सेंटीमीटर में भी बदल लिया, तो यही हमारा RF हो जाएगा। यहाँ पर RF होगा एक अनुपात तीस हजार।
चलिए एक और सवाल देखते हैं। कागज की दूरी 6 इंच बराबर एक मील के मापक को प्रदर्शित करती है, इसका प्रदर्शक भिन्न अर्थात RF कितना होगा? तो देखिए यहाँ पर 6 इंच बराबर एक मील दिया हुआ है और हम जानते हैं कि एक मील में तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच होते हैं, यानी कि 6 इंच बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ। यहाँ पर 6 इंच बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच दिया गया है। अब देखिए इंच इंच तो ये बराबर है, लेकिन यहाँ पर 6 दिया हुआ है। इस 6 इंच को हमें एक इंच के बराबर करना है। तो अगर एक इंच हमने यहाँ पर ले लिया तो ये कितना हो जाएगा? तो जाहिर सी बात है तिरसठ हजार तीन सौ साठ में जब हम 6 का भाग देंगे तो हमारा एक इंच बराबर निकल जाएगा। तो 6 का भाग देने पर जब हम इसको काटते हैं तो हमारा आंसर दस हजार पाँच सौ साठ इंच के बराबर आता है। तो देखिए एक इंच बराबर यहाँ पर दस हजार पाँच सौ साठ इंच आ गया, यही इसका RF हो जाएगा। RF होगा एक अनुपात दस हजार पाँच सौ साठ। तो इस प्रकार के सवाल हम फील्ड सर्वे में करते हैं। जब हम वहां पर 6 इंच की दूरी बराबर एक मील या 3 सेंटीमीटर बराबर 3 हेक्टोमीटर कुछ भी हम मापते हैं, दूरी को कोई भी नाप लेते हैं और उस दूरी को RF में बदलना होता है, तो इस विधि के अनुसार, इस तरीके के अनुसार उसे RF में बदला जाता है।